असलाम अलेकुम कैसे हैं आप लोग और आद चटी शरीफ का दीन है और आप सबको चटी शरीफ मुबारक हो और सुबा के बिच्छी बच्की 20 मिनट हो रहे हैं और देख सकते हैं मैं बुलन दर्वाजे के सामने हूँ और बुलन दर्वाजे के दिन जियारत करते हुए आप पूरा देखाने की कोशिश करती हूं और आप लोग को एक नमबर दो नमबर गेट की जियारत भी करवाओंगी तो देख सकते हैं मैं अंदर की तरफ आ गई हूं और इधर से मैं चल रही हूं और माशाला जाहरीन की भीड़ भार आप लोग देख सकते हैं कि 6 बज़ की 20 मिनट हो रहे हैं और इस वक्त भी भीड़ भार जो है वो कितनी है और महर्रम की वज़े से अभी जो भीड़ भार है इस चटी शरीफ पे वो काफी है बहुत ज़्यादा है अभी साथ बज़े तक तो भीड़ भार थोड़ी सी कम रहेगी और साथ बज़े के बाद में तो यहां से जाने की जग़ भी नहीं रहेगी तो मैं अभी चल रही हूँ आगे चल के देखते हैं क्या महौल है तो मैं आप लोग के जियारत करवाते हुए चलती हूँ और अभी इदर से ना मैं थुड़ा सा आप लोग को अकबरी मस्जिद की जियारत करवाऊंगी उसके बाद में मैं आप लोग का आगे ले करके चलती हूँ चलिए यहां से मिले चलती हूँ आप लोग का अकबरी मस्जिद की तरफ और यह देखिए यह अकबरी मस्जिद है और ब्लोग का आप लोग प्लीज पूरा देखिएगा मैं थोड़ा सा ही अकबरी मस्जिद की जारत करवाऊंगी उसके बाद मैं मैं आप लोग आगए का मनजर दिखाती हूँ तो यह अकबरी मस्जिद और देख सकते हैं आप लोग अभी भी इसमें माशालला जारीन की देख सकते हैं लोग सब अपनी अपनी जगा लेके लोग बैठ चुके हैं और अभी इसमें काफी जगा है इधर से मैं चलती हूँ आप लोगों को देखिए यह अकबरी मस्जिद जो है ना यह सुरू में बुलंदर वाज़े से जब आते हैं ना तो शीड़ियों से ऊपर आकर कि यह है साइट में देख सकते हैं आप लोग की ऊपर में अकबरी मस्जिद है और इधर से मैं चलती हूँ आप लोग को आगी की जियारत करवाती हूँ मैं देख सकते हैं आप लोग के माशाल ना जारीन के जो भीर भाड़ है वो कितनी है किस तरीके का महौल है अभी आप लोग चलिए मेरे साथ में जयारत किजिए आप लोग को बाबा फर उद्दिन का चिल्ला शरीफ है वहाँ भी ले चलूँगे मैं आप लोग को और अभी मैं दीरे दीरे थोड़ा चल रही हो ना क्योंकि भी बाहर जो है वह काफी है तो मैं आराम आराम से चल रही हूँ और आप लोग की भी जयारत हो रही है मेरे साथ में आप लोग भी जयारत करते हुए मेरे साथ में चलिए और ब्लॉग का आप लोग पूरा देखिएगा क्योंकि ये ब्लॉक तो आप लोगों के लिए ही बनाई हूं अगर आप लोग नहीं देखेंगे तो फिर क्या फायदा होगा मेरा बनाने से और आप लोग जितना ज़्यादा देखिएगा और जितना ज़्यादा सेयर कीजिएगा ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा तो मेरा भी होसला बढ़ेगा तो देख सकते हैं आप लोग ये वजु खाना है और मिधर आप लोग को आगे से करीब से चल करके दिखा रही हूँ यहां से देख सकते हैं आप लोग जो गुंबज शरीफ इनवा कितना अच्छा दिख रहा है और आगे की भीड़ भी आप लोग को दिख रही होगी और ये वजु खाने की जिया आप लो और मैं यहां कड़ी होना साइद इसको मैं फिल खाना कहते है कोवालिव अगरा का प्रोग्राम जो होता है न तो इसके अंदर ही होता है मैं वहीं सीडियों पर खड़ी हूँ अंदर की भी मैं आप लोग को जियारत करवाऊंगी और ये बड़ी देख है देख सकते हैं आप लोग और देख सकते हैं अभी का क्या महाल है आप लोग और इदर में देखिए बाबा फरे दुदिन के चिल्ला शरीफ जाने के वज़र से कितनी बीड़ बाड़ यहां पर हैं बिल्कुल भी जाने की अभी तो जगह नहीं है और ये देखिए जहां में खड़ी थी वाँ अंदर का ये महाल है ये देखिए साइद इसे महफिल खाना कहते हैं मुझे पता नहीं है लेकिन इसके अंदर का वालिव अगरा का प्रोग्राम होता है मैंने देखा है और देखिए आप थोड़ी से बीड़ बाड़ जो है कम होई थी तो मैं इदर आई और देख सकते हैं आप लोग कितनी बीड़े आगे तक मैं तो मैं साजानी मस्जिद से हो करके चल रही हूं और उधर से आप लोगों में जियारत करवाती हूं और साजानी मस्जिद के भी आप लोगों को जियारत करवाती हूं और यहां तो मैं कोशिश की थी कि मैं बाबा फरिदुदीन कचिल्ला शरीफ की जारत करवाओं आप लोगों को लेकर इतनी भीड में तो नामुम्किन है और अभी आप लोग साजानी मस्जित का ही मनजर देख सकते हैं कि इसमें कितनी भीड बार है अभी सब लोग जो है ना अपनी अपनी जगा लेकर के बैठ चुके हैं कि बाद में साथ वजी के बाद ना फिर भीड हो जाएगी फिर जगा नहीं मिलेगी इसके अंदर तो ब्लॉक को आप लोग प्लीज पूरा देखिएगा ताकि आप लोग पूरा जारत कर पाएं और देखिए भीड थोड़ी से कम होई थी तो मैं इस तरफ से आई हूँ और चलिए मैं अंदर एक नमबर गेट की तरकी आप लोग को जारत करवाती हूँ और उधर कभी महाल में आप लोग को दिखाती हूँ कि किस तरीके का महाल है और यह देख सकते हैं यहाँ पे लोग पढ़ाई कर रहे हैं मस्जिद है यह भी और इधर से मैं चल रही हूँ देख सकते हैं आप लोग इधर भी माशालला जाहरीन के जो भीर भाड़ है वो थोड़ी इधर कम है और देखिए जो गरिब नौस का में दर्वाजा है वो यहाँ से आप लोगों को दिखेगा मैं आ गई हूँ और देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे सुबह के साड़े च्छे हो रहे हैं और इस टाइम पे आप लोग देख सकते हैं के माशालला जाहरीन के जो भीर है वो किस तरीके की है तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि इस छटी छटी पे कितनी बीड़ बाड़ होगी देखिए आप लोग यहां से मैं आप लोग को जियारत करवारी हूँ देख सकते हैं आप लोग कहां से लाइन जो है न वो लगी हुई है पुरी और यह अंदर जो है मस्जिद है यहां से आप लोग जियारत कर सकते हैं और इतनी बीड़ बाड में देखिए मैं बना पाती हो है कि नहीं छटी शरीफ की दुआ का मैं कोशिश करूँगी कि छटी शरीफ की पुरी दुआ का मैं आप लोग को अलग से वीडियो बनाओ और आप लोग देख सकते हैं इधर से मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं आप लोग को एक नमबर गेट के पास में चल के जहरत करवाओं लेकिन भीड बाड़े इतनी है कि साइद मैं वहां तक नहीं पहुँच पाऊंगे देख सकते हैं आप लोग इस तरीके का पुरा महाल भीड जो है न वो काफी थी और मैं उतना ही आप लोग को जियारत करवा पाई हूँ तो आप लोग का ब्लोग देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का और प्लीज आप लोग शेयर कर दीजिएगा जहां भी शेयर कर सकते हैं आप लोग और मैं यहीं तक का बना रही हूँ क्योंकि फिर मुझे भी जगह नहीं मिलेगी तो मिलते हैं अगले ब्लोग में शाला मैं कोशिच करूँगे कि छटी सरीप की दुआ का पूरा डानू आप लोगों को